Hello subscribers, this is Aake, knowledgexam में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम फाइलम सीरीज़ में phylum Coelenterata को डिस्कस करेंगे। सो, बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, हमारे सीलेंट्रेटा के को हम लोग क्या कहते हैं, निडेरियंस के नाम से भी जानते हैं। अब ऐसा क्यों है? तो सीलेंट्रेटा के अंदर क्या होता है, कुछ स्टिंगिंग सेल्स होते हैं जिसे हम क्या कहते हैं, नीडोब्लास्ट कहते हैं या फिर नीडोसाइट। तो इसी नीडोब्लास्ट के अकॉर्डिंग हमने इसका दूसरा नाम क्या रख दिया, निडेरियंस रख दिया। ठीक है, अभी नीडोब्लास्ट क्या है, तो नीडोब्लास्ट भी एक हिसाब से उनमें क्या होता है, एक स्टिंगिंग कैप्सूल होता है जिसे हम निमेटोसिस्ट कहते हैं। ठीक है, अब इसके अंदर ये फंक्शन से हम लोग ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे कि ये नीडोब्लास्ट है क्या। इसका फंक्शन क्या क्या है, तो ये अटैचमेंट में मदद करता है। यानी अगर कोई निडेरियन का मेंबर है वो किसी सरफेस पर अटैच होना चाहता है तो किसकी हेल्प से होगा, हमारे नीडोब्लास्ट की हेल्प से अटैच कर सकता है खुद को। साथ ही साथ डिफेंस मैकेनिज्म के रूप में भी काम करता है। मतलब मान लीजिए किसी निडेरियन का कोई मेंबर है, जैसे कि हमारा हाइड्रा, उस पर कोई प्रेडिटर हमला करता है तो अपने आप को बचाव भी किससे करेगा, हमारे नीडोब्लास्ट से। साथ ही साथ अगर उसे अपने प्रे को पकड़ना है तो उसको कैप्चर करने में भी मदद कौन करेगा, नीडोब्लास्ट। तो नीडोब्लास्ट एक हिसाब से क्या है, एक स्टिंगिंग सेल है। स्टिंगिंग सेल समझ में आ रहा है ना, एक हिसाब से मान लो एक पिन है चुभोने वाला, ठीक इस तरीके से हम लोग समझ सकते हैं। तो ये हमारे निडेरियंस के अंदर होता है, बहुत ही यूनिक कैरेक्टरिस्टिक है इस फाइलम का। नेक्स्ट है, इनके मेंबर्स क्या होते हैं, ज़्यादातर सबके सब मरीन होते हैं, कुछ फ्रेश वाटर में भी पाए जाते हैं जैसे कि हमारा हाइड्रा। ठीक है, साथ ही साथ देखेंगे तो इनके कुछ मेंबर्स क्या होते हैं, सेसाइल होते हैं और कुछ मेंबर्स फ्री स्विमिंग होते हैं। सेसाइल का मतलब पहले भी मैं बता चुका हूँ, एक जगह पर अटैच होना, मूवमेंट शो नहीं करना। ठीक है, और फ्री स्विमिंग भी हम लोग जान रहे हैं कि पानी में आराम से घूमना फिरना। इनके कुछ मेंबर्स सेसाइल होंगे और कुछ मेंबर्स फ्री स्विमिंग होंगे। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, इनमें सिमेट्री क्या कौन सी होती है, तो इनमें सिमेट्री होती है रेडियल सिमेट्री। और रेडियल सिमेट्री भी मैं पहले बता चुका हूँ क्या होता है। अगर किसी ऑर्गेनिज्म को हम लोग किसी भी प्लेन में काटें और अगर वो दो इक्वल हाफ में डिवाइड हो जाता है तो उसे हम कौन सी सिमेट्री कहते हैं, रेडियल सिमेट्री कहते हैं। तो सीलेंट्रेटा के मेंबर्स के अंदर रेडियल सिमेट्री पाई जाती है। नेक्स्ट है हमारा, इनमें कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, तो टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। पॉरीफेरा में हमने इसे सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखा था। इसी के साथ इनमें दो जर्म लेयर्स पाई जाती हैं, इसीलिए इनको क्या कहते हैं हम, डिप्लोब्लास्टिक कहते हैं। हमारे पॉरीफेरा में भी क्या था, दो जर्म लेयर्स पाई जाती थी, उसमें भी क्या था, डिप्लोब्लास्टिक था। तो ये बातें हमें ध्यान रखनी है। चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। अब बात करेंगे सीलेंट्रेटा के दो बेसिक बॉडी फॉर्म्स की, ठीक है, यानी पॉलिप एंड मेडूसा की बात करते हैं। अब ये दोनों चीज़ें हैं क्या, ठीक है, तो कुछ सीलेंट्रेटा के मेंबर्स क्या करते हैं, उनका जो बॉडी का स्ट्रक्चर होता है वो पॉलिप की तरह होता है। अभी हम लोग डायग्राम में देखेंगे कि एक पॉलिप का स्ट्रक्चर होता कैसा है। ठीक है, इसी के साथ क्या होगा, कुछ मेंबर्स क्या होंगे, वो मेडूसा की तरह दिखेंगे हमें। ठीक है, तो ये क्या हो गया, एक ही फाइलम के अंदर कुछ मेंबर्स हमको पॉलिप के शेप में दिख रहे हैं और कुछ मेंबर्स मेडूसा के शेप में दिख रहे हैं। दोनों शेप अभी हम देखेंगे तो और क्लियर होगा। तो ये इसका मतलब ओवरऑल ये निकला कि सीलेंट्रेटा के मेंबर्स डायमॉर्फिक होते हैं, वो दो बॉडी फॉर्म्स को शो करते हैं। साथ ही साथ एक और चीज़ ध्यान रखनी है कि कुछ मेंबर्स में ये दोनों फॉर्म एक ही साथ प्रेजेंट होंगे, मतलब एक लाइफ साइकिल में ये दोनों फॉर्म हमको उसके दिखाई देंगे। ठीक है, अब एग्जाम्पल के रूप में ओबेलिया इसका बहुत प्रमुख एग्जाम्पल है, जो ऑल्टरनेशन इन जनरेशन शो करता है, जिसमें पॉलिप और मेड्यूसा दोनों स्टेज एक ही लाइफ साइकिल में हम लोग देख पाते हैं। ठीक है, अब चलिए डायग्राम देखते हैं। सबसे पहला डायग्राम हमारे सामने आया है नीडोब्लास्ट का। ठीक है, और अच्छे से क्लियर करते हैं थोड़ा नीडोब्लास्ट का कॉन्सेप्ट को। तो जो मैंने निमेटोसिस्ट शुरुआत में कहा था वो ये निकला हुआ स्ट्रक्चर दिख रहा है जिसे मैं मार्क कर रहा हूँ, वो है। आमतौर पर क्या होता है, रिलैक्स स्टेज में ये अंदर की तरफ होता है। ठीक है, तो मान लीजिए ये पिन क्या है, बेसिकली अंदर की तरफ है। अब इसको क्या करना है, इस पर कोई हमला हो गया, ठीक है, अब ये उसे अटैक करने के लिए इस पिन को प्रेशर से बाहर निकालेगा, ठीक है, इस निमेटोसिस्ट को, और फिर जो भी इसका प्रेडेटर है उसको क्या करेगा, डंक मार देगा। तो उसको कुछ ना कुछ सेंसेशन उसमें जाएगा निमेटोसिस्ट से, जिससे क्या होगा, अल्टीमेटली वो खुद को डिफेंड कर पाएगा। इसी तरीके से अपने प्रे को भी वो कैप्चर करेगा। ठीक है, तो ओवरऑल क्या है, यही हमारा नीडोब्लास्ट है जिसमें निमेटोसिस्ट ये वाला स्ट्रक्चर है। ठीक है, नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं। ये है हमारा पॉलिप का स्ट्रक्चर। मैंने जो कहा था ना कुछ स्पीशीज़ पॉलिप के शेप में होती हैं, तो कुछ स्पीशीज़ पॉलिप के शेप में होती है, यानी इस तरीके से दिखेंगी। यानी हमारा प्रमुख एग्जाम्पल कौन सा है, एडम्सिया, वो इस तरीके का दिखेगा। ठीक है, पॉलिप का शेप इस तरीके का होता है। इसी तरीके से मेडुसा का शेप किस तरीके का होगा, ये। तो इसका प्रमुख एग्जाम्पल है हमारा ओरेलिया। ओरेलिया को हम लोग कॉमनली क्या कहते हैं, जेली फिश कहते हैं। तो ये उसका दूसरा शेप हो गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा जो मैंने पहले बात कही थी कि पॉलिप और मेड्यूसा एक ही स्पीसीज में होना, ऐसा होगा तो क्या होगा, और इंपॉर्टेंट बात है। तो देखिए, अगर पॉलिप और मेड्यूसा एक ही स्पीसीज में पाया जाता है तो उसमें क्या होगा, ऑल्टरनेशन होगा एक लाइफ साइकिल में, यानी पहले पॉलिप आएगा फिर मेड्यूसा आएगा। ठीक है, वो किस तरीके से आएगा देखिए, पॉलिप प्रोड्यूस करेगा किसको, मेड्यूसा को एसेक्सुअली, एंड मेड्यूसा जो बना है वो पॉलिप को सेक्सुअली प्रोड्यूस करेगा। तो ये ओवरऑल स्टेज होता है। ठीक है, तो याद रखना है हमें, polyp produces medusa asexually and medusa forms the polyp sexually. ये बेसिकली लाइफ साइकिल है। जैसे पॉलिप है, पॉलिप ने क्या किया, एसेक्सुअली मेड्यूसा को बनाया, और फिर जो मेड्यूसा बना है उसने सेक्सुअली फिर से किसको बना दिया, पॉलिप को बना दिया। तो ये क्या हो गया, एक हिसाब से ऑल्टरनेशन हो रहा है ना, एक बार पॉलिप एक बार मेड्यूसा, एक बार पॉलिप एक बार मेड्यूसा। ठीक है, इसी प्रोसेस को क्या कहते हैं, alternation of generation, technical term में मेटाजेनेसिस। तो कितनी बार क्वेश्चन आ जाता है कि भाई मेटाजेनेसिस कौन से फाइलम में शो होता है, तो phylum Coelenterata में देखते हैं, और स्पेसिफिक रूप में एग्जाम्पल के रूप में अगर देखें तो वो है हमारा ओबेलिया। ठीक है, तो ओबेलिया किसका मेंबर है, सीलेंट्रेटा का मेंबर है, जिसके अंदर मेटाजेनेसिस देखते हैं हम लोग। और मेटाजेनेसिस का मतलब क्या है, ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, किसका, पॉलिप एंड मेड्यूसा का, एक ही स्पीशीज़ के अंदर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सम अदर इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स, यानी हमारा जो phylum Coelenterata चल रहा है उसमें कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स है, अब उसको देखते हैं। Body of some coelenterates are covered by calcareous exoskeleton, यानी जो कॉरल्स होते हैं, ठीक है, वो भी किसके मेंबर्स हैं, तो वो ध्यान रखना है हमें, सीलेंट्रेटा के मेंबर्स हैं। और इनका जो बॉडी है, इनका एक्सोस्केलेटन है वो किससे कवर्ड होता है, कैलकेरियस एक्सोस्केलेटन, यानी कैल्शियम से बना हुआ एक एक्सोस्केलेटन होता है। ठीक, वो कौन है, हमारे कॉरल्स हैं, वो किसके मेंबर्स हैं, सीलेंट्रेटा के। ठीक है, नेक्स्ट है A large central cavity called coelenteron is present, यानी सीलेंट्रेटा के मेंबर्स के अंदर एक लार्ज सेंट्रल कैविटी होती है जिसे हम क्या कहते हैं, सीलेंट्रॉन कहते हैं। साथ ही साथ क्या है, इनका बॉडी क्या होता है, इनकी बॉडी में इनकम्प्लीट डाइजेशन ट्रैक होता है जिसे हम क्या कहते हैं, ब्लाइंड सैक कहते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ, इनकम्प्लीट डाइजेशन डाइजेस्टिव ट्रैक या फिर ब्लाइंड सैक का मतलब क्या हुआ ये जानते हैं। तो इसका ओवरऑल मतलब ये होता है कि एक ही सिंगल ओपनिंग है हमारे ऑर्गेनिज्म के अंदर जिससे वो अपना खाने को क्या कर रहा है, इनटेक कर रहा है और अपने वेस्ट प्रोडक्ट को उसी के थ्रू बाहर निकाल रहा है। तो ऐसे, अ, डाइजेस्टिव ट्रैक को हम लोग क्या कहेंगे, इनकम्प्लीट कहेंगे या फिर ब्लाइंड सैक कहेंगे, जिसमें एक ही ओपनिंग है और वो दोनों फंक्शन कर रहा है, फूड के इनटेक का भी और वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालने का भी। ठीक है, तो ये फीचर किसका है, सीलेंट्रेटा का है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब डाइजेशन किस प्रकार का होता है, तो डाइजेशन दोनों टाइप का होता है, that is extra cellular as well as intra cellular. Extra cellular का मतलब समझ में आ रहा है, सेल के बाहर, सेल के बाहर भी डाइजेशन होता है सीलेंट्रेटा के अंदर, और इंट्रा सेलुलर मतलब फूड वैक्यूल्स के अंदर, इंट्रा मतलब अंदर होता है, तो सेल के अंदर भी डाइजेशन होता है और सेल के बाहर भी डाइजेशन होता है। किसके अंदर, हमारे सीलेंट्रेटा के अंदर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इनमें रेस्पिरेशन कैसा होता है। तो respiration and excretion takes place by diffusion of gases through the body surface. तो क्योंकि ये बहुत, अ, लोअर ऑर्गेनिज्म, लोअर कैटेगरी का ऑर्गेनिज्म है, है ना, इनमें लोअर कैटेगरीज के ऑर्गेनिजम्स आते हैं सीलेंट्रेटा के अंदर, तो इनका रेस्पिरेशन में कोई स्पेशल ऑर्गन्स वगैरह नहीं होंगे। पहली बात तो टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, तो बेसिकली रेस्पिरेशन और कुछ हद तक एक्सक्रीशन भी किससे कर देते हैं, अपने बॉडी सरफेस से ही सारा कुछ कर लेते हैं। ठीक है, कोई स्पेसिफिक ऑर्गन्स और टिश्यूज़ इनमें नहीं होते हैं इन चीज़ों के लिए। नेक्स्ट है नर्वस सिस्टम कैसा होता है, तो nervous system is of diffuse type and consist of non polar neurons. तो ये याद रखना है हमें, नर्वस सिस्टम इनका कैसा होता है, डिफ्यूज टाइप का होता है, साथ ही साथ इनमें नॉन पोलर न्यूरॉन्स पाए जाते हैं। किस तरीके के न्यूरॉन्स, तो याद रखना है हमें नॉन पोलर। नेक्स्ट है इनमें रिप्रोडक्शन। तो रिप्रोडक्शन देखें तो एसेक्सुअली ये मोस्टली बडिंग के थ्रू अपना रिप्रोडक्शन कर लेते हैं। बडिंग बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, क्लास टेन में सबने पढ़ा है। ठीक है, नेक्स्ट है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसके थ्रू करेंगे, ये गैमेट्स के थ्रू करेंगे। ठीक है, साथ ही साथ ये भी बात ध्यान रखनी है कि सीलेंट्रेटा के मेंबर्स में यूनिसेक्सुअल मेंबर्स भी पाए जाते हैं और बाइसेक्सुअल मेंबर्स भी पाए जाते हैं। तो ऐसे करके रट नहीं लेना है कि इनमें, अ, यूनिसेक्स ही होंगे या फिर केवल बाइसेक्सुअल पाए जाएंगे, दोनों मेंबर्स इनमें अवेलेबल है। नेक्स्ट है डेवलपमेंट कैसा होता है इनका, तो इनमें क्या होता है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, यानी लार्वल स्टेजेस पाई जाती हैं। अब लार्वल स्टेजेस पाई जाएंगी तो कुछ लार्वा होंगे, कुछ इंपॉर्टेंट लार्वा के नाम भी होंगे और उनके स्पीशीज़ भी होंगे, तो वो देखते हैं। तो सबसे पहले है हमारा ओबेलिया, सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल है जिसका लार्वा को हम कहते हैं प्लेनुला। ठीक, अब प्लेनुला की खास बात एक और चीज़ याद रखनी है हमें, ये कैसा होता है, फ्री लिविंग होता है और साथ ही साथ सीलिएटेड होता है। ठीक है, तो ओबेलिया का लार्वा क्या है, उसका नाम है प्लेनुला और फ्री लिविंग होता है, साथ ही साथ सीलिएटेड होता है। नेक्स्ट है ओरिलिया। ओरिलिया यानी हमारा जेलीफिश, इसका लार्वा का नाम है एफायरा। ठीक है, तो ये हो गया हमारे दो स्पीशीज़ और उनके लार्वा का नाम। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब देखेंगे कि phylum Coelenterata को हमने तीन क्लासेस में डिवाइड किया है। किस बेसिस पर? On the basis of dominance of polyp and medusa, यानी कौन सी क्लास में पॉलिप डोमिनेंट है या मेडूसा डोमिनेंट है, उसी बेसिस पर हमने इनको तीन क्लासेस में डिवाइड कर दिया। आगे पढ़ेंगे तो और अच्छे से क्लियर होगा बातें। तो सबसे पहला क्लास है हमारा हाइड्रोजोआ। इसमें क्या होता है? तो polyp and medusa often show metagenesis, यानी इनमें दोनों में से कोई बेसिकली डोमिनेंट हमें दिखता नहीं है। ज़्यादातर ऑफन की बात हो रही है, ऐसा हमेशा नहीं होगा, लेकिन मैक्सिमम केसेस में क्या होता है, पॉलिप और मेडूसा क्या करते हैं, मेटाजेनेसिस टर्म को हमने अभी अभी डिस्कस कर चुका था। अब इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। तो एग्जाम्पल है इसमें हाइड्रा। तो हाइड्रा पहला एग्जाम्पल है, लेकिन इनमें पॉलिप और मेडूसा नहीं पाया जाता। इसमें ध्यान देना है हमें, हाइड्रा में केवल पॉलिप स्टेज हमें देखने को मिलती है और मेडूसा इनमें कंप्लीटली एबसेंट होता है। लेकिन ये है किसका मेंबर? हाइड्रोजोआ के अंदर इसे हमने रखा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है ओबेलिया। ओबेलिया हमने पहले भी डिस्कस किया था, मेटाजेनेसिस शो करता है, ठीक। इसका एक और कॉमन नाम है सी फर भी कहते हैं इसे हम। तो किसे कहते हैं? सी फर ओबेलिया को। और साथ ही साथ ये हमको पहले से पता है ये मेटाजेनेसिस शो करता है। नेक्स्ट है फाइसेलिया। फाइसेलिया का कॉमन नाम क्या है? पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर, ठीक है। तो ये सारी बातें याद रखनी है। इसका कॉमन नेम डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है, पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर किसे कहते हैं? तो फाइसेलिया को कहते हैं, ठीक। हमारे हमारे सामने सिंपल सा एक डायग्राम आया हाइड्रा का। यहाँ पर देखिए जो ये माउथ मेंशन किया है, यानी एक सिंगल ओपनिंग है, माउथ बेसिकली कहा है, लेकिन इसी ओपनिंग के थ्रू फूड आएगा और इसी ओपनिंग के थ्रू एक्सक्रीशन भी ये करेगा, वेस्ट मटेरियल को भी बाहर निकालेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं डायग्राम। ये है हमारा डायग्राम ओबेलिया का। बेसिकली ये क्या है, ओबेलिया की कॉलोनी है, इसमें पूरा ओवरऑल स्ट्रक्चर दिख रहा है, ठीक है। ध्यान से आप लोग देख लीजिएगा, बढ़िया सा स्ट्रक्चर। नेक्स्ट देखते हैं फाइसेलिया को। फाइसेलिया कुछ इस तरीके का दिखता है, देखिए, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कॉमन नेम इसको कहते हैं पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर। चलिए अब नेक्स्ट क्लास को देखते हैं। नेक्स्ट क्लास है हमारा साइफोजोआ। अब साइफोजोआ में क्या होता है, medusa form is more common and polyp is reduce और एब्सेंट। अब यहाँ पर बात क्या आ गई, जो मेड्यूसा है वो हमें ज़्यादातर दिखेगा इनके मेंबर्स में, और पॉलिप क्या होगा, या तो बहुत ही रिड्यूस्ड होगा या फिर एब्सेंट होगा उनके मेंबर्स के अंदर, ठीक है। एग्जाम्पल अब देखते हैं सीधा। सबसे पहला है हमारा Aurelia, that is jellyfish. Jellyfish हमने टीवी पे बहुत आ, सारे सारे स्टूडेंट्स ने देखा ही होता है, डिस्कवरी या नेशनल ज्योग्राफिक पे, ठीक है। तो ऑरेलिया का कॉमन नाम क्या है, जेलीफिश। नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारा साइनिया, इसको हम क्या कहेंगे, सन जेली कहेंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा राइजोस्टोमा। तो ये तीनों एग्जाम्पल्स याद रखनी है, और मेन चीज़ ये याद रखना है कि ये एग्जाम्पल किस क्लास के अंदर है। यही क्वेश्चन आ जाता है कि भाई राइजोस्टोमा किस क्लास में है, और हमारे सामने ऑप्शन आ जाएंगे क्लासेस के नाम, तो हमें याद रखना है एग्जाम्पल कौन से क्लास में आता है, ठीक है। ये हमारा ऑरेलिया जेलीफिश कुछ इस तरीके से दिखता है, और अच्छे से क्लियर करिए अपने डायग्राम को। इस पिक्चर को क्या करना है, मेमोराइज करते जाना है जो मैं दिखाता हूँ, जिससे क्या हो अल्टीमेटली एग्जाम में बातें याद रहे हमें, ठीक है।
अब नेक्स्ट देखते हैं हमारा तीसरा क्लास, that is Anthozoa. अब एंथोजोआ में क्या होगा? एंथोजोआ में क्या होता है, पॉलिप फेज हमारा डोमिनेंट होता है और मेडूसा या तो बहुत ही रिड्यूस होगा या फिर कंप्लीटली एब्सेंट होगा, ठीक है। तो डोमिनेंट स्टेज कौन सी है? पॉलिप स्टेज है। एग्जाम्पल सीधा देखते हैं। एग्जाम्पल है हमारा एडम्सिया है, इसी के साथ नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा मेट्रीडियम। अब मेट्रीडियम के साथ एक खास बात याद रखनी है, ये क्या करता है, ये कॉमेंसलिज्म शो करता है किसके साथ? हर्मिट क्रैब के साथ। तो ये बात याद रखनी है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा पिनाटुला। पिनाटुला का दूसरा नाम क्या है? सी पेन, ठीक है। तो सी पेन कॉमन नेम है इसका पिनाटुला का, ठीक। नेक्स्ट है हमारा गोर्गोनिया। गोर्गोनिया को क्या कहते हैं हम लोग? कॉमनली सी फैन कहते हैं। इसी तरीके से अगला देखते हैं ट्यूबीपोरा। ट्यूबीपोरा नाम कुछ हद तक लिंक हो रहा है ना, पेन से सी पेन बन गया, गोर्गोनिया से सी पेन बन गया। इसी तरीके से ट्यूबीफोरा से हमारा क्या बन गया? Organ pipe coral. Next है एल्सायोन, एल्सायोनिम, ठीक है। इसको क्या कहते हैं हम लोग? डेड मैन्स फिंगर, या फिर कॉमन नेम इसका एक और है सॉफ्ट कॉरल, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा कोरालियम, ठीक। तो कोरालियम सबसे कॉमन प्रीशियस कॉरल के नाम से भी जानते हैं, या फिर हिंदी में इसे मूंगा भी कहते हैं। ये हमारा बेसिकली इसका सबसे कॉमन नाम है रेड कॉरल। तो ये बात भी हमें क्या करनी है, ध्यान रखनी है। अल्टीमेटली एक और एग्जाम्पल हमारे सामने है, डेट is मियनरीना। मियनरीना का कॉमन नेम है ब्रेन कॉरल। याद रखना है कॉरल किसके मेंबर्स हैं? सीलेंट्रेटा के। और ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स किस में आ रहे हैं? क्लास एंथोजोआ के अंदर आ रहे हैं, जिसमें पॉलिप स्टेज डोमिनेंट होती है। तो ये हमारा एक डायग्राम दिख रहा है हमको, पिनाटुला बेसिकली एक पेन की तरह ही दिख रहा है, जो पुराने ज़माने में नहीं फेदर्स की तरह यूज़ करते थे, इसीलिए इसका नाम क्या रख दिया, सी पेन नाम रख दिया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Pinnatula. So this was all in this video. Hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। And ultimately this is Aake signing off from the knowledgexam team. Thanks for watching.